सभी दोस्तों को नमस्कार, मंत्र Jadibuti gyan चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज आपके लिए एक बहुत ही अक्सीर नुस्खा लेकर आया हूँ। ये उटंगन के बीज हैं। इसको हम साफ़ कर रहे थे, ढाई सौ ग्राम उटंगन के बीज थे। देखिए, इसमें इतना कूड़ा निकला हुआ है। इसको सफाई करना बहुत ज़रूरी होता है। ये बहुत ही अक्सीरी चीज़ है, जिस भी नुस्खे में ये उटंगन बीज है, सालम मिश्री, ये सब चीज़ें पड़ जाती हैं। ये वीरवर्धक भी होता है उटंगन बीज मर्दाना ताकत को भी बढ़ाता है और जो गुर्दे को ताकत देता है और हमारे कफ जो जमा हुआ है, मैदे में जो कफ जम जाता है, उसको भी ये निकालता है, खारिज करता है। और ये नुस्खा उनके लिए बनने जा रहा है। तो जो मर्दाना ताकत का नुस्खा आप हमसे भी मंगवा सकते हैं, ठीक है। तो ये नुस्खा मैंने कहा दोस्तों को डाल दूँ, ये नुस्खा आप बनाइए। ये नुस्खा उनके लिए है जो जिनको हल्का फुल्का जो है धात की समस्या है, ज़्यादा चिपचिपे पानी और धात की समस्या है, वो इसको इस्तेमाल ना करें। जिनको थोड़ा बहुत वीर पतला होने की वजह से चिपचिपा पानी आ रहा है, धात आ रहा है, उनके लिए। बाकी जिनके जिगर मसाने में, मैदे मसाने में गर्मी है, वो इसको ना इस्तेमाल करें, पहले गर्मी को ठीक करें, ठीक है। और स्वप्न दोष जिनको ज़्यादा मैदा ख़राब जिनका हो होता है, उन्हीं को ज़्यादातर स्वप्न दोष की दिक्कत होती है और वो सब वीर गाढ़ा करने का नुस्खा खाने लग जाते हैं, इसीलिए उनकी दिक्कत और बढ़ जाती है। पहले बीमारी को समझना ज़रूर, ज़्यादातर गर्म जिगर मसाने की गर्मी, मसाने की कमज़ोरी, इन सब की वजह से ही ये दिक्कत आती है। मसाने में कमज़ोरी होने की वजह से रुकावट भी नहीं पैदा होती है, टाइमिंग भी नहीं बढ़ती है, वीर भी नहीं रुक पाता है, मसाना भी हमारा जो है वो इरेक्शन में बहुत बड़ा रोल रखता है मसाना। उसमें जब गर्मी बैठ जाती है तो हमारा वीर जो है बहुत ही जल्दी निकलने लगता है, अपने आप ही निकलने लगता है, थोड़ा सा सोचते ही निकलने लगता है। <clears throat> तो ये नुस्खा बनाएं दोस्तों, लाभ उठाएं। इसमें देखिए हमने कौच बीज रखे हैं शुद्ध किए हुए, ये काले कौच के बीज हैं, शुद्ध करने का तरीका हम बता चुके हैं। ये सालम मिश्री है, पन्नी में रखी हुई है। ये है मस्तगी रूमी, अकर करा ईरानी, बेहतरीन क्वालिटी की, उटंगन बीज। और अभी सूख रहा है कुछ उटंगन बीज हमारा धूप में, हमने वहाँ धूप में सूखने के लिए दोस्तों रखा। वो टब में उधर तैयार हो रही बवासीर की अक्सीर दवा। अब इसमें आपको उटंगन बीज लेना है सौ ग्राम की मात्रा में, अकर करा ईरानी पचास ग्राम, मस्तगी रूमी सौ ग्राम, कौच के बीज सौ ग्राम, सालम मिश्री सौ ग्राम और विदारी कंद सौ ग्राम। अब आपको सफ़ेद मुसली सौ ग्राम, मोचरस सौ ग्राम, इन सभी चीज़ों को जो है बारीक पीस कूट लेना है। बारीक पीसने कूटने के बाद इसमें ये जो आपका विदारी कंद है, विदारी कंद में आपको तुलसी के पत्ते के रस या तो तुलसी के अर्क की तीन भावनाएँ दे देना है। आप चाहे एक बार में ज़्यादा तैयार कर लीजिए, तीन भावनाएँ आपको देखना है, देना है। और अगर कम मात्रा में तैयार करते हैं तो खरल कर कर अगर आप रगड़ मार दें और तैयार कर लें। अकेला विदारी कंद आप इस्तेमाल करेंगे आधा आधा चम्मच, बहुत ज़बरदस्त वीरवर्धक और शरीर को बढ़ाएगा, शरीर हष्ट पुष्ट बलवान बना देगा शरीर को आपके। ऐसा नुस्खा है ये। तो इन सभी जड़ी बूटियों को पीस कर विदारी कंद में अर्क की भावना दे देना है। और सफ़ेद मूसली सफ़ेद मूसली सौ ग्राम अगर आप लेते हैं तो सौ ग्राम मूसली में आधा किलो आपको दूध डालना है। पाउडर में आधा किलो दूध डालकर पहले दूध को लाल कर लें और अलग से जो है सफ़ेद मूसली को भून लें। भूनने के बाद घी में और उसके बाद इसमें तेल वो ये मिलाएँ दूध और इसको चलाते रहें, जिस खोए की तरह एकदम रबड़ी की तरह जम जाए पूरा, इसमें पूरा सोख ले पूरी तरीके से। और थोड़ा बहुत आखिरी बचा हो तो हल्का सा इसको जो है फिर धूप में रख कर सुखा लें, क्योंकि अगर नमी रह जाएगी तो आपकी पूरी दवा ख़राब हो जाएगी। धूप में सुखा लें, धूप में सुखाने के बाद जो आपका मावा तैयार हो इसको सुखा कर फिर पाउडर मिला बना लें। इन सब में मिला कर पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद कौंच बीज शुद्ध करने का तरीका तो सबको मालूम होगा, आजकल तो लोगों को इतनी जानकारी है, बताने का बताने की ज़रूरत भी नहीं है। इन सबको मिलाकर आपस में अच्छी तरीके से मिक्स कर कर और इसमें शिलाजीत भी मिलाना है दोस्तों, मैं शिलाजीत भूल गया। अभी मैं ऊपर जड़ी बूटी सुखाने के लिए ला रहा था तो शिलाजीत का डब्बा मैं नीचे ही भूल गया। इसमें शिलाजीत आपको डालना है पचास ग्राम की मात्रा में। इसको अच्छी तरीके से बारीक पीस कर पाउडर बनाकर, अगर आपके पास बजट है तो आप इसमें बीस ग्राम, अगर आपके पास हकीम के हाथ की बनी हुई वंग भस्म है तो वंग भस्म आप इसमें बीस ग्राम डाल लीजिए। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान दीजिए, वंग भस्म हकीम के हाथ की बनी होनी चाहिए बीस ग्राम। और ज़्यादा दिमागी कमज़ोर है, दिमागी कमज़ोरी बहुत ज़्यादा है तो इसमें दो ग्राम चांदी की भस्म डाल लें। अगर चांदी की भस्म नहीं डाल सकते हैं तो फिर आप चांदी के वर्क इसमें डाल लें तीन सौ पीस, तीन सौ पीस चांदी के वर्क इसको डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसको सुबह शाम आधा आधा चम्मच खाएं, तो देखें ये इसके फ़ायदे ये होंगे कि ये बहुत ही ज़बर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से वीर गाढ़ा करेगा, वीर पैदा करेगा और मर्दाना ताकत, जोश भरपूर, स्टेमिना शरीर में ताकत, रुकावट पैदा करेगा। पहले महीने में ही आप हैरान हो जाएंगे। हम तो इसको कैप्सूल में भरकर दे देते हैं, ठोंक ठोंक कर कैप्सूल भरते हैं, हम इसको थोड़ा और ऊपर ले जाते हैं। तो ये नुस्खा अगर आप दोस्त मंगाना चाहते हो मंगा भी सकते हैं। ये समझ लीजिए हम इसको और ऊपर ले जाकर इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करते हैं, थोड़ी महंगी पड़ जाती है।
ये और ही अक्सीर काम करता है। जो दोस्त भस्म भी खा चुके हैं, भस्म खाने के बाद भी बताते हैं उनको नहीं आराम मिला, क्योंकि भस्में लीवर गुर्दे पे भी असर करती हैं। तो हम जो देते हैं, भस्म खाने से पहले एक बार हमारी दवा को आप इस्तेमाल करें, देखें कुदरत का नज़ारा, क्या ज़बरदस्त रिजल्ट आपको मिलता है। ज़्यादा बड़ी बड़ी बातें तो मैं नहीं करूँगा, क्योंकि आजकल लोग बड़ी बड़ी बातें फेंक रहे हैं, तो फेंकने वाला काम नहीं मेरे पास, जो है नुस्खे की सच्चाई। और लोग पूछते हैं कितने दिन में असर होगा, कितने दिन में ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों देखिए, दस साल गलती करने के बाद, दस बारह साल पंद्रह साल गलती कर कर अगर आपको कोई हकीम कह देता है कि हम आपको चालीस दिन या साठ दिन में ठीक कर देंगे, तो आप चालीस साठ दिन में उससे ठीक नहीं होंगे। और अगर भस्में आप डायरेक्ट खाना शुरू कर दिए हैं तो आपके, आपका पैसा, आपका स्वास्थ्य, लीवर, किडनी सब आपकी बर्बाद हो जाएगी। तो इस रोग में सब्र होना चाहिए, शुरुआत जहाँ से करनी चाहिए वहाँ से शुरुआत करनी चाहिए, डायरेक्ट छलांग मारकर छत पर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान दीजिए। किसी भी रोग में, इस रोग में तो खासकर लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, गलत तरीके से इलाज करते हैं और उसके बाद आयुर्वेद को बदनाम करते हैं कि इस हकीम ने लूट लिया, उस वैद्य ने लूट लिया। तो आप मेरी सारी वीडियो देखिए, बीमारी समझिए, रोग किस तरीके से दूर करना है वो सब समझिए, तब आप नुस्खों को बनाइए, इस्तेमाल करिए, तब आप ठीक होंगे। अगर आप हवा में तीर मारेंगे, जल्दबाजी करेंगे, बीमारी कुछ और है, है धात स्वप्न दोष की दिक्कत, जिगर मसाने में गर्मी है, आप डायरेक्ट सोच रहे हैं मर्दाना ताकत की दवा खा लें और लिंग मोटा लंबा करने की दवा खा लें, तो कुछ नहीं होगा और बीमारी बढ़ेगी। और इस हाँ इस नुस्खे का एक फ़ायदा ये भी है, इंद्रियवर्धक तिला जो पीछे मैंने बताया है, वो ये तिला देखो दोस्तों भर चुका है और अभी ये डब्बे में भी है, अभी इसको ड्रॉपर में और भरना है। इस नुस्खे के साथ जो हम थोड़ा ऊपर ले जाकर बनाते हैं, कैप्सूल भरते हैं, इस नुस्खे के साथ या पावर बूस्टर कैप्सूल के साथ अगर इस्तेमाल करते हैं दो से तीन महीने, लेकिन धात के रोगी नहीं इसको इस्तेमाल कर सकते, ये बात स्पष्ट कर दूँ। <clears throat> तो एक से डेढ़ इंच दो इंच तक लंबाई और मोटाई में फ़र्क पड़ता है। जिसको बचपन में गलती करने की वजह, जिसको नहीं भी है उसको फ़र्क नहीं पड़ेगा, बहुत हल्का फुल्का फ़र्क पड़ेगा। जिन्होंने गलती की है उनका बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा। ये इस चीज़ का दावा है, इस दवा का फ़ायदा है। अब एक इक्का दुक्का बीस तीस में ना फ़ायदा हो वो बात ठीक है, किसी को देर लगता है, लेकिन रिजल्ट इसका ज़बरदस्त है।